अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel Pakistan YouTuber Tahira. आज के व्लॉग में मैं आपके साथ torai ka salan share करूँगी, जिसमें मैं तोरई, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चें और इसमें अंदर डालूँगी मैं इसके अंदर ये है सौंफ, राई और मेथी दाना। सबसे पहले मैंने ऑयल गरम किया, मैंने तोरई को छील के काट लिया। ऑयल गरम करने के बाद जैसे इसका कलर साफ़ हुआ मैंने नमक डाला। नमक डाल के मैंने चूल्हा बंद कर दिया। चूल्हा बंद करने के बाद मैंने ऑयल में हरी मिर्चें डाली, जो कि एक मेरी ख़ास ट्रिक है और मैं हमेशा हरी मिर्चें डालती हूँ, जिससे इनका फ्लेवर जो है वो ऑयल में आ जाता है, तो एक ब्रिलियंट सा टेस्ट होता है सालन का। गाइस, मैं वीडियो भी खुद ही बना रही हूँ। ये सुबह का टाइम है, मैं अपने हस्बैंड के लिए ऑफिस के लिए ये सालन बना रही हूँ। वीडियो भी मैं खुद ही बना रही क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है वो ख़ुद जो है वो अपनी तैयारी में लगे हुए होते हैं। अब मैं इसके अंदर ये देखें, अब मैं इसके अंदर सौंफ, राई और मेथी दाना डाल दूँगी। मिर्च डालने के बाद, हरी मिर्चें डालने के बाद, इसके बाद हल्दी डालूँगी। हल्दी डालने के बाद गाइस, मैं हल्दी इस स्टेज पे इसलिए डालती हूँ क्योंकि इसमें हल्दी का कच्चापन जो एक अजीब सा फ्लेवर आ रहा होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। क्योंकि उस फ्लेवर से कुछ मुझे अजीब सी एलर्जी सी सी है, तो मुझे वो फ्लेवर अच्छा नहीं लगता जब तक हल्दी पूरे तरीके से पक नहीं जाती। इसीलिए मैं हमेशा हल्दी को इस स्टेज पे डालती हूँ, बजाय मिर्चों के साथ, लाल मिर्चों के साथ डालने के। अब मैंने ये जो तुरी छील के काट के रखी हुई थी वो डाल दी। गाइस, मैंने इसके अंदर मेथी और मेथी दाना, राई और, और राई और सौंफ इसलिए डालें क्योंकि इससे इनका टेस्ट बहुत ही ब्रिलियंट होता है तुरी का, तोरई का। तोरई जो है वो ज़रा आपने महसूस किया थोड़ा सा मीठा मीठा जायका होता है इनके अंदर। तो जब आप इनके अंदर ये मेथी दाना, सौंफ और राई डालेंगे तो ये इनकी मिठास बिल्कुल ख़त्म हो चुकी होगी। मैंने इसके अंदर कुछ भी नहीं डाला गाइस, आप लोगों के सामने मैंने सिर्फ़ और सिर्फ तीन जैसे सिर्फ टमाटर है, हरी मिर्चें हैं और तोरई है। इन तीन चीज़ों से मैंने एक ब्रिलियंट सा सालन तैयार किया है। आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े का बनता है। आज मैं अपने हस्बैंड के लिए ये नाश्ता बना रही थी। वैसे हमेशा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ सुबह के टाइम का रूटीन। ये आज मैंने तोरई का रूटीन शेयर किया और आज जो मैंने उनके पैक करके दिया मैंने वो भी अब मैंने आपको दिखाया है। अब मैं इसके अंदर टमाटर डाल दूँगी थोड़ा, जैसे ही पानी खुश्क होगा तोरई का।
टमाटर डालने के बाद मैं इसके अंदर लहसुन डालूँगी। गाइस देखेंगे लहसुन जो है मैंने वो चॉप किया हुआ है, कुतरा हुआ है लहसुन को, मैंने पीसा नहीं है लहसुन, मैंने इसे कुतर लिया था, पीसा नहीं था। फिर इसके ऊपर मैं हरी मिर्चें डाल दूँगी टमाटरों और लहसुन के ऊपर और ढक के रख दूँगी। ढक के रखने के बाद फिर मैं जो है ढक के रखने के बाद फिर मैं इसका जो है वो देखूँगी तो ये बिल्कुल देखें टमाटर बिल्कुल घुल चुके हुए होते हैं और लहसुन भी इसके साथ ही घुल जाएगा, कोई इसके साबित टुकड़े हमें दिखेंगे नहीं, बिल्कुल घुला हुआ होगा। और ये बाल आ गया था तो मेरे शौहर कह रहे हैं देखो तुम्हारे बाल आ रहे हैं सालन में। मैंने कहा ज़ाहिर सी बाल है, बात है, अब इतने लंबे लंबे बाल होंगे तो ज़ाहिर सी बात है एक दो तो तुम लोगों के खानों में आएगा ही ना, घने और लंबे बाल होंगे तो खानों में आएंगे, ज़ाहिर सी बात है खाना बनाते हैं तो। गाइस बहुत मज़े का सालन बना है और मैं अक्सर तोरई इसी वे से बनाती हूँ और जो चीज़ मैं बनाती हूँ मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। जो मेरी सब कुछ रियलिटी होती है, हर चीज़ रियलिटी पर मबनी होती है। मैं जो चीज़ बनाती हूँ, जो चीज़ करती हूँ तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। स्पेशली मुझे कुकिंग का बहुत शौक़ है तो मैं इसीलिए कुकिंग ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। एक दो दिनों में मैं अब सिलाई करूँगी तो वो सिलाई भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैं अपने और अपनी बेटी के कपड़े खुद ही सीती हूँ, अगर कहीं बाहर से सिलाई मिल जाती है तो वो भी खुद ही कर ले वो भी कर लेती हूँ। ये देखेंगे आप सुबह का टाइम है, ये मेरे कप वगैरह चाय वगैरह सब कुछ रखी हुई है टेबल पे। मेरे हस्बैंड को लेट हो रही थी, वो कह रहे थे जल्दी करो जल्दी करो। मैंने कहा हाँ बस होने वाला है सालन तैयार। तोरई वैसे भी जल्दी पक जाती है, इसमें कोई बाहर का पानी शामिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तोरई बहुत जल्दी गल जाती है, अपने पानी में ही गल जाती है। और मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ तोरई गोश्त का सालन भी शेयर करूँगी। अब ये देखें मैं निकाल रही हूँ अपने हस्बैंड के लिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के निकाला मैंने। और काम करना शुरू करने से पहले भी मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ती हूँ और हम सबको भी पढ़ना चाहिए, ऑफ कोर्स पढ़ते होंगे। ये देखें मैंने ये सालन निकाला अपने हस्बैंड के लिए, ये निकाल रही हूँ और बहुत ही मज़े का टेस्टी सालन बनता है। आप कभी ये मेथी दाने वाला और राई वाला बनाइएगा, आप लोग बनाते होंगे, काफ़ी मेरे फ्रेंड्स बनाते होंगे, क्योंकि इससे वो जो मीठापन तोरई में होता है ना वो नहीं आता। ये पैक करके दिया मैंने इनको। ये देखें रोटी है, और रोटी के ऊपर मैंने अब ये इनका ये सालन रखा और अब मैं इनको पैक करके दूँगी। ये थोड़ा सा सालन जो लगा हुआ था कोनों में मैंने वो हटाया, साफ़ किया। अब मैंने ये पैक किया। इनकी ऑफ़िस करीब ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। मैं इनको कहती हूँ कि बच्चे को वो सॉरी खाना खाने घर आया करो। सही है गाइज़, ये था मेरा सालन आज का आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़।